Well friends, very very good morning all of you. Welcome to Success Mantra by J Malik. I am JP Malik before you. Today our chapter is VALUATION FOR STAMP DUTIES. STAMP DUTY का VALUATION कितने अमाउंट पर STAMP DUTY देनी है ये हमारे SECTION 22 28 कवर करते हैं। लेकिन five section, these five section, section 20, 22, 23, 24 and 25 are very very important for examination point of view. So let us start. Section 20, conversion of amount expressed in foreign currency. Foreign currency में अगर रेट है तो उसका कैसे कन्वर्जन करेंगे। हमने SECTION 18 में पढ़ा था कि जो भी डॉक्यूमेंट आउटसाइड इंडिया एग्जीक्यूट होंगे, प्रॉपर्टी इन इंडिया है, तो उस केस में हम within after coming in India within three month stamping होनी जरूरी है। तो वो पेमेंट जो आएगी वो फॉरेन करेंसी में आएगी। तो सपोज कोई सेल हुई और प्रॉपर्टी इन इंडिया में है, तो उस डॉलर में सपोज पेमेंट है टेन थाउजेंड डॉलर की पेमेंट आई है और exchange rate at the date of execution of document one dollar is equal to rupees eighty, अस्सी रुपये पर डॉलर है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये जो SECTION 20 डील करता है कि उस करेंसी को आप आईएनआर इंडियन करेंसी में चेंज करेंगे तो ये कितना होगा, डॉलर टेन थाउजेंड इंटू एट्टी, ये रुपीज एट लाख, आठ लाख रुपए इसका अमाउंट बनेगा और आठ लाख पर STAMP DUTY पे करनी होगी जब भी इंडिया में वो आते हैं विद इन थ्री मंथ। एक वर्ड है एड वोलरम, इसका मतलब क्या है, रेट जो देने होते हैं वो एड वोलरम रेट से होते हैं। इसका मतलब है अकॉर्डिंग टू, फिक्स रेट नहीं है, अकॉर्डिंग टू परसेंटेज, जो परसेंटेज है जैसे जैसे अमाउंट बढ़ेगा उसी तरह रेट ऑफ स्टैंपिंग का बढ़ता चला जाएगा, तो इस रेट पर वो देंगे। तो फर्स्ट SECTION 20 ये बताता है कि first of all we will have to change the foreign exchange exchange money into Indian currency INR में बदल लेंगे और उस पर STAMP DUTY दे देंगे, जो भी शेड्यूल वन के अनुसार जो भी रेट बनेगा। तो ये सेक्शन ये डील करता है। अब section 22 effect of statement of rate of exchange और एवरेज प्राइस, इसका क्या मतलब है कि जब दो पार्टियाँ सेलर और बायर म्यूचुअली सेटल कर लेते हैं कि ये रेट हम डीड में भरेंगे, सेल परचेज का हमारा ये रेट रहेगा, चाहे वो एवरेज रेट है चाहे रेट ऑफ एक्सचेंज जो भी है वो मान्य होगा। स्टैंप एक्ट हमारा उसको मान लेता है। कंडीशन सर्कल रेट को कवरेज होनी चाहिए। सपोज तो सबसे पहले क्या होगा, as per settlement by parties, party जो सेटलमेंट कर लेंगी वही उसी पर स्टैंपिंग होगा। कवरिंग ये इंपॉर्टेंट है, covering circle rate, circle rate से कम, कम पर रजिस्ट्री नहीं हो सकती। तो ये था एज पर सेटलमेंट। होता क्या है कि प्रॉपर्टी कई बार क्या होती है, जैसे प्रॉपर्टी आप सपोज प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी है फिफ्टीन लाख और सर्कल रेट सपोज टेन लाख, तो पार्टीज क्या करती हैं, तो सेल डीड जो बनेगी वो दस लाख पर बन जाएगी, तो पाँच लाख जो है ये पैसा दो नंबर में जाता है, इसको ब्लैक मनी कहते हैं। लेकिन जो उन्होंने म्यूचुअली डिसाइड कर लिया वो रेट लग जाएगा, क्योंकि वो सर्कल रेट को कवर करता है। स्टैंप जो एक्ट है हमारा वो ये नहीं देखता कि ये पाँच रुपये पाँच लाख का क्या है, उनको कोई मतलब नहीं है, उनको ये सर्कल रेट कवर होना चाहिए। तो ये जो सेक्शन था section 22 effect of statement rate of exchange और एवरेज प्राइस, जो उन्होंने सेटल कर लिया, अगर वो सर्कल रेट को कवर करता है तो मान्य होगा। अब section 23 इंस्ट्रूमेंट रिजर्विंग इंटरेस्ट, इसमें क्या है, एक ए पार्टी है ए, और ये grant loan of rupees five lakh to B, B को पाँच लाख का लोन देते हैं और बी इसके एवज में मॉर्गेज, मॉर्गेज, ये मॉर्गेजर ये मॉर्गेजी हो जाएगा क्योंकि ये लोन दे रहा है। मॉर्गेज, मकान का मॉर्गेज करता है जिसकी कीमत सपोज फिफ्टीन लाख है तो इस केस में और <clears throat> ब्याज जो इस पर इंटरेस्ट भी होता है, ये कहता है मैं <clears throat> एक साल के लिए यहाँ पर से for one year at the rate eighteen percent पर वो देता है। तो जो इस पर इंटरेस्ट है, सपोज इंटरेस्ट है रुपीज पचहत्तर सौ पर मंथ, और वो कुछ महीनों के बाद इस, इस हिसाब से इंटरेस्ट भी लेता है, तो इंटरेस्ट सपोज उसका ये पचहत्तर सौ एक महीने बाद वो पेमेंट ये लोन ब्याज पे देता है। तो इस केस में जो कंसिडरेशन अमाउंट है पाँच लाख, उस पर STAMP DUTY एप्लीकेबल होगी या पचहत्तर सौ पे दोनों पे मिला के होगी। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन अराइज होता है कि जब लोन दिया जाता है, सेल ऑफ प्रॉपर्टी नहीं है, ये तो सिर्फ मॉर्गेज के एवज में है, बाकी ये मॉर्गेज है खाली, लेकिन सेल नहीं है। तो यहाँ पर जो STAMP DUTY है, STAMP DUTY ये पेबल होगी only on, principal, principal amount, और वो है पाँच लाख। तो एक तो ये है कि इंस्ट्रूमेंट जो पाँच लाख का था वो कंसिडरेशन अमाउंट माना जाएगा और इंटरेस्ट कंसीडर नहीं किया जाएगा। अब SECTION 24 में क्या है, how transfer in consideration of debt और subject to future payment etcetera to be charged. जो कंसिडरेशन अमाउंट है डेट और जो फ्यूचर पेमेंट की बात है, तो वहाँ उस केस में क्या करेंगे। तो यहाँ पर देखिए ए है एक, ए ने grants loan of rupees sixty lakhs, साठ लाख का लोन दिया बी को, और अब बी इसको मॉर्गेज, मॉर्गेज मकान का मॉर्गेज करता है जिसकी कीमत सपोज नाइन्टी लाख, नब्बे लाख है, तो ये इसको देता है। तो जिसमें दो सिचुएशन बनती हैं, एक तो इंटरेस्ट नहीं है, एक में इंटरेस्ट है। मान लिया कुछ समय बाद अगर उसकी पेमेंट होती है तो ये ब्याज जरूर लेगा ए बी से। तो इस केस में ये जो बी है ये कुछ समय बाद कहता है कि he is unable, unable to repay, वो कहता मैं ये अमाउंट नहीं पे कर सकता, तो और मैं आपको कहता हूं कि आप ये मेरी प्रॉपर्टी है, सेल, ये सेल कर देता है किसको, ए को, ए को सेल कर देता है, और इसकी प्रॉपर्टी की कीमत है 90। तो एक केस है कि यहां पर STAMP DUTY कितनी देनी होगी। तो अब जो कंसीडरेशन अमाउंट है सेल के केस में, अब ये 90 लाख होगा, रुपीज 90 लाख, और इस पर STAMP DUTY लगेगी, और जिसमें से 60 लाख पर उसने STAMP DUTY ऑलरेडी पे की है, तो यहां पर ये डिडक्शन मिल जाएगी, डिडक्शन 60 की, तो ये हो गया 30 लाख पे उसने STAMP DUTY पे करनी पड़ेगी। दूसरा केस है, अगर ये कुछ समय पश्चात ये डील होती है, ये का एक दो महीने के बाद, और उसमें सपोज, अ, इंटरेस्ट भी बनता है, इंटरेस्ट रुपीज सपोज 10 लाख, 10 लाख इंटरेस्ट हो जाता है, तो इस केस में STAMP DUTY क्या पड़ेगी, क्योंकि ये कहता है मैं रिपे तो नहीं कर सकता, अपना मेरी प्रॉपर्टी अपने पास रख लो, तो ये 60 लाख इसने यहाँ दिए और फिर 10 लाख ये ब्याज भी लेगा, तो 70 लाख, और यहां पर कंसीडरेशन अमाउंट क्या होगा, कंसीडरेशन अमाउंट तो क्योंकि प्रॉपर्टी 90 लाख की है, तो कंसीडरेशन अमाउंट ये होगा रुपीज 90 लाख और प्लस इंटरेस्ट, क्योंकि इंटरेस्ट ये लेगा, इंटरेस्ट रुपीज 10 लाख, तो ये रुपीज 100 लाख टोटल बना जिस पर STAMP DUTY पे करनी पड़ेगी। लेकिन इसने 60 लाख पर पहले दे रखी है STAMP DUTY, तो यहां रिबेट मिल जाएगी, रिबेट रुपीज 60 लाख, तो नेट जो, अ, STAMP DUTY पेबल होगी रुपीज फोर्टी लाख, 40 लाख पे STAMP DUTY पे करनी पड़ेगी। अब आप कहेंगे कि यहां पर तो ब्याज को इंक्लूड नहीं किया while payment of STAMP DUTY, और यहां पर किया, तो कारण क्या है? देखिए, यहां लोन देते हैं जब, तो जब लोन देते हैं तो मॉर्गेज प्रॉपर्टी से कोई मतलब नहीं है, वो ज्यादा की रहेगी और ब्याज वहां पर नहीं कंसीडर किया जाएगा, ओनली प्रिंसिपल अमाउंट पर ही। इंस्ट्रूमेंट रिजर्विंग, रिजर्विंग इंटरेस्ट का मतलब है कि इंटरेस्ट नहीं देना पर STAMP DUTY नहीं देनी है। लेकिन जब सेल ऑफ प्रॉपर्टी है जहाँ पर प्रॉपर्टी ये भी कहता है आप प्रॉपर्टी रख लो, इसने मतलब सेल कर दी, तो यहाँ पर ब्याज भी STAMP DUTY के लिए उसमें काउंट किया जाएगा। और जो जिस जितने पे STAMP DUTY पे ऑलरेडी कर रखी है वो अमाउंट रिबेट में आ जाएगा। लेकिन इसमें एक कंडीशन है। कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि पूरा हाउस इसको भी, पूरा हाउस एक और सेल करेगा, ये नहीं कर सकता कि एक फ्लोर रख लें और बाकी हाउस इसको सेल कर दें। यह कंडीशन ये है। अगर रिबेट लेनी है, रिबेट तभी मिलेगी जब ये पूरा उसका अपना होम पूरा इसको सेल करेगा। तो ये था सेक्शन, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इंपॉर्टेंट। और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये एग्जाम में, ये एग्जाम में क्वेश्चन इन पाँच सेक्शन में से ही आते हैं। तो एन्युटी वैल्यूएशन कैसे होगा? एन्युटी वैल्यूएशन में ऐसा है, एन्युटी मीन्स एनुअली जो पेमेंट की जाती है, तो उसका वैल्यूएशन कैसे करें एन्युटी कोई अगर है तो। देखो, अगर डेफिनेट पीरियड है चार साल, पाँच साल, दस साल, तो दस साल इंटू एक साल की जो एन्युटी है उसको मल्टीप्लाई कर देंगे और उसी पर STAMP DUTY देनी पड़ेगी। इनडेफिनिट पीरियड है तो ट्वेंटी इयर्स माना जाता है, जब तक जहान है ट्वेंटी इयर्स मानेंगे। इनडेफिनिट पीरियड डेफिनेट नहीं है तो ट्वेंटी इयर्स इंटू एन्युटी। और अगर फॉर लाइफ है, लाइफ वर्ड है, तो वहाँ बारह साल मानते हैं, ट्वेल्व इयर्स इंटू एन्युटी। तो ये तीन स्टेजेस हैं। तो हमने क्या सीखा? सबसे पहले कन्वर्जन करके STAMP DUTY लगेगी, दूसरी जो म्यूचुअली डिसाइड कर लिया उस पर लगेगी, तीसरा इंस्ट्रूमेंट जहाँ लोन दिया है वहाँ लोन में इंटरेस्ट पोर्शन को काउंट नहीं किया जाएगा स्टैंपिंग के लिए, और जहाँ पर डेट है, फ्यूचर डेट, और जहाँ प्रॉपर्टी भी सेल की जाती है, लोन दिया जाता है फिर प्रॉपर्टी ही सेल करनी पड़ती है, वो रिपे नहीं कर पाता, वहाँ पे इंटरेस्ट भी इंक्लूड किया जाएगा। और एन्युटी के केस में ये तीन स्टेजेस बताई। I think it is clear. Have a nice day. Thank you.